सो, सबसे पहले हम लोग बात करेंगे यहाँ पे डायरेक्शंस की। आप लोगों को पता ही है नॉर्थ किस साइड है, ईस्ट किस साइड है, राइट? सबको पता है नो डाउट, फिर भी मैं आपसे पूछ लेता हूं। चलो बताओ सनराइज कहां होता है और सनसेट कहां होता है? हमारे जो सूर्य देवता होते हैं वो कहां से निकलते हैं? बचपन में पढ़ा होगा, sunrise from the east and set in the west, right? और वो ईस्ट किस तरफ है? जस्ट लाइक अगर मैं आपके सामने हूं, that's my east and that's my west. Left that is Arunachal Pradesh, geography में आपने अच्छे से स्टडी किया होगा। एंड राइट मेरे आपके क्या है? That is waste, जो कि क्या है आपके लिए? गुजरात। तो इसका मतलब जो सनराइज होता है वो आपका अरुणाचल प्रदेश से स्टार्ट होता है और सेट होता है आपका गुजरात में। इनके लॉन्गिट्यूड्स में टू आवर्स का टोटली डिफरेंट है। That means जो सनराइज होगा अरुणाचल प्रदेश में वो दो घंटे पहले ही हो जाएगा और यही चीज वहां पे दो घंटे बाद होगी। और सिमिलरली वहां पे रात दो घंटे पहले हो जाएगी ईस्ट में, और जबकि वेस्ट में रात दो घंटे डिले में होगी। और साथ ही साथ अगर आपसे कोई डायरेक्शंस के बारे में पूछता है, नॉर्मली एक लेमैन आते जाते जब कोई पूछता है तो आप कैसे बताते हो? दो तरीके हैं देखो बताने के, एक है रिलेटिव डायरेक्शन और एक दूसरा है कंपास डायरेक्शन। नॉर्मली जो हम बताते हैं वो एक रिलेटिव डायरेक्शन बताते हैं। रिलेटिव डायरेक्शन मतलब जस्ट लाइक एक नॉर्मल पर्सन ने पूछा आपसे, सर ये मंदिर किस साइड पड़ेगा माता का? आप उसे क्या बताते हो? सर आप ऐसा करो, एक स्ट्रेट जाओ, वहां से राइट ले लेना, उसके बाद जैसे ही आप लेफ्ट लोगे बिल्कुल टक्कर में आपको क्या दिख जाएगा? माता का मंदिर दिख जाएगा। जब हम टर्म यूज करते हैं left, right, forward, backward, up and down, ये जो वर्ड्स कीवर्ड्स हैं कौन कौन से? Left, right, forward, backward, up and down, ये जो कीवर्ड्स हैं ये कीवर्ड्स क्या डिनोट करते हैं? रिलेटिव डायरेक्शन को, राइट? और जो कंपास डायरेक्शन होती है, नॉर्मली जो सीमैन्स होते हैं, जो शिप्स लेके उतरते हैं, वो अपने साथ लेके पहले उतरते थे, आजकल तो डायरेक्शन उनमें भी आ गई है। सो वो कंपास डायरेक्शन में क्या होता है? Only four words, that is east, west, north and south, right? उनके कंपास होती है, उस कंपास के अंदर क्या दिखता है? चार डायरेक्शन दिख रही होती हैं, जो कि कार्डिनल डायरेक्शंस दिखा रही होती हैं कि उनको इस पॉइंट से इस पॉइंट पर जाना है। क्लियर? चलिए तो मैं आपको थोड़ा सा यहां पर कॉन्सेप्ट में लिखवा देता हूं। लिखिए, direction has two types. First one is relative directions which consist of left, right, forward, backward, up and down, right?
Second is compass direction which includes north, south, west and east, right? Clear? चलिए अब हम अपना एक चार्ट बना लेते हैं डायरेक्शंस का। उस चार्ट को जैसे ही आपने अच्छे से समझ लिया, आपके सारे क्वेश्चन, ये पूरा चैप्टर यहीं का यहीं फिनिश्ड। कैन यू इमेजिन, इतना छोटा चैप्टर है, बस आपको एक चार्ट समझना है और सारे क्वेश्चंस उस चार्ट के सराउंड्स घूमेंगे। वो चार्ट कैसा है उसके लिए पहले मैं आपको अपना एक वे समझाता हूं उसको समझने का। चलिए देखिए, लेट सपोज आप नॉर्थ की तरफ खड़े हैं, एक नॉर्थ है, ऊपर की तरफ होता है नॉर्थ, और इस तरफ क्या है आपके east, and this side west, and नीचे की तरफ साउथ। आपने एक प्लस का साइन बना लिया, राइट? इधर आपने क्या लिखा, ईस्ट, इधर वेस्ट, ऊपर नॉर्थ, नीचे साउथ। एक तरह से आप मान के चलिए ये एक घड़ी है, क्लॉक, और क्लॉक कैसे चलती है, क्लॉकवाइज ऐसे घूमते हो, राइट? और जब भी आप ऐसे घूमोगे हमेशा राइट वर्ड की तरफ घूमोगे, मतलब नॉर्थ से जब मैं इधर जाऊंगा तो दैट इज राइट, और जब इस तरफ घूमूंगा अगेन राइट, बट उस साइड वाला क्या होगा फिर लेफ्ट। मतलब जो ईस्ट है, ईस्ट के नीचे की तरफ राइट हो जाएगा और ऊपर की तरफ क्या हो जाएगा, लेफ्ट। मतलब मैं इधर क्लॉकवाइज जब जब घूम रहा हूं वो राइट है, इसका मतलब पहले जब मैं आया राइट, देन लेफ्ट राइट, फिर जब मैं घूम रहा हूं तो राइट की तरफ ही घूम रहा हूं मैं, बट पहले साउथ का इस तरफ क्या होगा, लेफ्ट होगा, साउथ के इस तरफ क्या होगा, राइट होगा। मिडल में आपके नीचे की तरफ क्या है, साउथ है, राइट। आप इधर से आ रहे हो, इधर से आ रहे हो, जब इधर जाओगे तो राइट की तरफ जाओगे, ये राइट है साउथ का, और ये साउथ का फिर क्या हो गया, दूसरा फेस, दैट इज लेफ्ट। हर एक डायरेक्शन के दो फेस हैं, राइट। नॉर्थ जो आपका ऊपर है, जब आप क्लॉकवाइज घूमोगे तो इधर राइट है, तो इसका मतलब सेकंड फेस जो उसका अपोजिट वाला है जहां पे खत्म होगा आपकी क्लॉक, वो आपकी लेफ्ट है, राइट। और फिर जब आप इधर घूमोगे, इधर नीचे की तरफ जाओगे तो ईस्ट के नीचे की तरफ वो राइट हो जाएगा और ईस्ट के ऊपर की तरफ आपका लेफ्ट हो जाएगा। अगेन जब आप इस तरफ घूमोगे साउथ की तरफ नीचे से, तो जब आप इस तरफ जा रहे हो तो साउथ के इस तरफ राइट होगा और साउथ के इस तरफ लेफ्ट होगा। बच्चे यही कंफ्यूज करते हैं जब डायरेक्शन देख रहे होते हैं कि वो नॉर्थ, नॉर्थ में जब देखते हैं वो सामने रख के देखते हैं कि नॉर्थ राइट मतलब मेरा ये वाला हाथ, ये मेरा राइट है, राइट, नॉर्थ इस तरफ राइट, तो साउथ को भी वो इस तरफ राइट ले लेते हैं। नो, साउथ का राइट इस तरफ जा रहा है, क्लॉकवाइज घूम रहे हो आप, राइट। अब आगे जब चलोगे, जब इस तरफ जाओगे वेस्ट में ऊपर की तरफ, जब वेस्ट में जाओगे तो वेस्ट के ऊपर आपका राइट हो जाएगा और अपोजिट साइड वाला क्या है उसका लेफ्ट। एंड अगेन जब आप वापस नॉर्थ की तरफ जाओगे तो नॉर्थ की तरफ आप जा रहे हो तो आपका उधर राइट था ही, तो इधर क्या है लेफ्ट। ये जो डायरेक्शन है ये आपको समझ में आनी चाहिए कि ईस्ट ये आपका सनराइज यहां पर हो रहा है और ये आपका सनसेट आपका वेस्ट में हो रहा है, दैट इज ऑफ गुजरात। बिकॉज जो हमारी डायरेक्शन है अर्थ की रोटेशन की, वो हमेशा क्या है? West to east, that is clockwise. अगर मैं आपको अपने डायग्राम में दिखाऊं, अगर ये मेरा वेस्ट है और ये मेरा ईस्ट है तो ये क्लॉकवाइज अर्थ घूमती है, बिल्कुल क्लियर। तो इस चार्ट को आपको अच्छे से सम-, समझना है। जैसे ये चार्ट आपको अच्छे से समझ में आ गया, सारे क्वेश्चंस इसके सराउंड ही घूमेंगे, क्लियर। बाकी शॉर्टकट भी है, बट मैं शॉर्टकट को प्रेफर नहीं करता, बिकॉज अगर ये डायग्राम समझ में आता है तो आपको शॉर्टकट को याद रखने की जरूरत नहीं है, because it's subject of LR, logic reasoning. आपका माइंड वर्क करना चाहिए, लॉजिक काम आना चाहिए, ना कि रट्टाफिकेशन, राइट। चलिए, सो रिलेटिव डायरेक्शन की अगर मैं सिर्फ बात करूं, ये चार्ट आप पहले बना लीजिएगा, ये चार्ट बन गया सबका। चलिए, अगर मैं रिलेटिव डायरेक्शन का चार्ट बनाऊं आपके लिए, लेट सपोज मैं आपके फ्रंट में हूं, राइट, मैं आपके फ्रंट में हूं तो मेरा ये क्या है, लेफ्ट, और ये मेरा क्या है, राइट। और लेफ्ट के आगे वाला दैट इज लेफ्ट का फ्रंट, और ऐसे ही ये राइट का फ्रंट। अगर ये मेरा फ्रंट है तो मेरा बैक पीछे है, राइट, तो बैक पीछे हो गया, और वो लेफ्ट वाला हिस्सा है तो वो क्या बन जाएगा मेरा लेफ्ट बैक, और वो मेरा पीछे वाला हिस्सा क्या बन जाएगा, राइट बैक, बिकॉज वो राइट का बैक है। ये मेरा राइट हैंड है, that's a right front and right back, right front right back, right. और ये मेरा लेफ्ट है, that is left front left back, clear. और मैं आगे फ्रंट में हूं और पीछे एक मेरा बैक हो जाएगा। दैट्स अ रिलेटिव डायरेक्शन। इसका इतना कोई यूज नहीं होगा। अगर आपका पिछला वाला जो चार्ट मैंने आपको समझाया, अगर वो आपको अच्छे से समझ में आ गया तो आपको इसको रिलेटिव वाले चार्ट की अलग से देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। आपको हमेशा बस वही वाला चार्ट ध्यान रखना है कि जब मैं नॉर्थ में हूं ऊपर की तरफ तो राइट उसका ये होता है, और जब नीचे की तरफ आता हूं तो फिर अगेन राइट, बट अगर मुझे ईस्ट से लेफ्ट की तरफ जाना है तो मुझे ऊपर जाना है, क्लियर। साउथ में नीचे की तरफ हूं मैं, साउथ का अगर राइट लोगे तो आपको इस तरफ मुड़ना है, और साउथ में अगर वो लेफ्ट लेने को कहता है तो मुझे इस तरफ मुड़ना है, राइट। अगर वेस्ट की तरफ जाने को कहता है तो मैं इस तरफ जाऊंगा, फिर वेस्ट में जाने के बाद अगर वो मुझे राइट लेने को कहता है तो मैं ऊपर की तरफ जाऊंगा, अगर वो मुझे लेफ्ट लेने को कहता है तो मैं नीचे की तरफ जाऊंगा, क्लियर। ये चीज ध्यान रखनी है आपको। चलिए अब इस पर बेस्ड हम क्वेश्चंस करते हैं। क्वेश्चन से ज्यादा अच्छे से समझ में आएगा, बिकॉज जितनी ज्यादा हम प्रैक्टिस करेंगे उतने ज्यादा हम इसमें कामयाबी हासिल कर लेंगे। उसके बाद एट द एंड मैं आपको शॉर्टकट भी लिखवा दूंगा। फर्स्ट एग्जांपल आपकी स्क्रीन पर है, क्या लिख रहा है क्वेश्चन, देखिए पढ़िए। क्वेश्चन कह रहा है a man starts from a point and walks 2 kilometre towards north. North की तरफ वो कितने किलोमीटर चला, 2 किलोमीटर, राइट। उसके बाद comma turns towards his right, north पे जाके उसने क्या लिया, राइट लिया, एंड वॉक्स 2 किलोमीटर, और कितना चला वो, 2 किलोमीटर अगेन। फिर उसके बाद कोमा टर्न्स राइट अगेन, मतलब 2 किलोमीटर चलने के बाद उसने दोबारा राइट लिया एंड वॉक्स, और चलता गया। कितना चलता गया मेंशन नहीं किया, आप मान के चलो चलता गया, राइट। आगे वो पूछ रहा है question, what is the direction now be his facing. अब वो कौन सी डायरेक्शन फेस कर रहा है? ऑप्शन आपके पास कौन कौन से हैं? A south, B south east, C north and D west. चलिए, तो इससे पहले हम क्वेश्चन को सॉल्व करें, पहले तो क्वेश्चन को समझें कि डायग्राम दिखाता क्या है। देखिए, एक मैन है, लेट सपोज यहां पर खड़ा है, राइट। अब मैन स्टार्ट्स फ्रॉम पॉइंट, ये उसका पॉइंट है, and walks 2 kilometre towards north, ये सेंटर पे खड़ा है। अब वो नॉर्थ की तरफ जा रहा है तो मतलब ऊपर की तरफ। अब वो 2 किलोमीटर जब नॉर्थ की तरफ गया, उसके बाद उसने क्या लिया वहां से, right, turns towards his right. North का राइट क्या है, ये है, एंड वॉक्स 2 किलोमीटर, पहले यहां 2 किलोमीटर नॉर्थ की तरफ, देन 2 किलोमीटर राइट की तरफ। उसके बाद उसने अगेन राइट लिया और वो चलता गया, और जब वो नॉर्थ से राइट ले चुका है, अब वो किस तरफ है, ईस्ट की तरफ है, नॉर्थ ईस्ट की तरफ। ये बात समझ में आ रही है आपको? है तो वो नॉर्थ में, बट ईस्ट की तरफ है, बिकॉज उसने जब राइट लिया 2 किलोमीटर, वो ईस्ट की तरफ चला गया नॉर्थ के, तो नॉर्थ ईस्ट में है वो। अब जब वो नॉर्थ ईस्ट में है, उसने जब अगेन राइट लिया ईस्ट से, जब ईस्ट से राइट लेते तो हम कहां जाते हैं, नीचे की तरफ। और वो चलता गया, चलता गया, चलता गया, चलता गया। तो जो जब चलता गया, अब वो किस डायरेक्शन को फेस कर रहा है, अब वो किस डायरेक्शन में जा रहा है, दैट इज साउथ डायरेक्शन। जब वो नीचे की तरफ जा रहा है तो वो नीचे की डायरेक्शन कौन सी होती है, साउथ डायरेक्शन होती है। समझ में आया डायग्राम? चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। सेकंड क्वेश्चन आपको आपकी स्क्रीन पर नजर आ रहा है। क्या कह रहा है क्वेश्चन? क्वेश्चन लिख रहा है Rama walks 5 kilometres starting from her house towards west, then turns right. पहले रमा ने क्या किया, 5 किलोमीटर वो कहां से चली, अपने घर से चली, किस तरफ, वेस्ट की तरफ, राइट। ये मेरा ईस्ट है, ये मेरा वेस्ट। सो वो वेस्ट की तरफ चली है एंड देन टर्न्स राइट, और उसने राइट की तरफ टर्न लिया है। अब आप खुद सोचो, वेस्ट पे जाने के बाद राइट कहां होगा, ऊपर की तरफ, नीचे की तरफ, ऊपर की तरफ, राइट। वो चार्ट अच्छे से आपको स्टडी करना है, बिकॉज जब जब राइट बोलेगा मैं क्लॉकवाइज चलूंगा। क्लियर? डिपेंड्स मैं किस डायरेक्शन में हूं, वेस्ट में हूं राइट ऊपर, ईस्ट में हूं नीचे, राइट, साउथ में हूं दिस साइड। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे क्या कह रहा है क्वेश्चन, एंड वॉक्स 3 किलोमीटर, उसके बाद वो 3 किलोमीटर चल दी, मतलब पहले 5 किलोमीटर वेस्ट की तरफ, देन 3 किलोमीटर उसने राइट लिया।
Thereafter she takes left turn and walks 2 kilometre, right. उसके बाद उसने लेफ्ट टर्न लिया है, तो मतलब वो अगर यहां पर है तो उसने वहां से लेफ्ट टर्न लिया, बिकॉज जब नॉर्थ फेसिंग पर अगर है वो वेस्ट नॉर्थ, वेस्ट पे जाके वो नॉर्थ पे चली गई। अब वो वेस्ट नॉर्थ पर है, अब वो नॉर्थ का लेफ्ट इस तरफ होगा, राइट। अब वो 2 किलोमीटर चली है लेफ्ट की तरफ। आगे फर्दर शी टर्न्स, उसके बाद क्या लिखा उसने, further she turns left and walks 3 kilometre. फिर उसने दोबारा लेफ्ट लिया। अब वो जब गई थी लेफ्ट की तरफ, अब वो किस डायरेक्शन में है, अब वो वेस्ट डायरेक्शन में है। पहले वो नॉर्थ में थी, नॉर्थ का लेफ्ट इस तरफ हो गया। जब वो इस तरफ चली गई, अब वो वेस्ट की तरफ चली गई। अब वेस्ट से अब उसको अगेन लेफ्ट लेना है, मतलब नीचे की तरफ, अगेन 3 किलोमीटर। सर ये क्या कहानी हुई? ये ऐसे ही क्वेश्चन घुमाएगा, राइट। क्वेश्चन बस आपको ऐसे ही घुमाएगा और कुछ नहीं करेगा। और फाइनली उसने बात क्या लिखी, finally she turns right and walks 3 kilometre. और उसके बाद जब वो नीचे आ गई, राइट, जब वो नीचे की तरफ आ गई, उसके बाद उसने क्या ले लिया, 3 किलोमीटर अगेन राइट, साउथ की तरफ आ गई। जैसे ही वो नीचे आई तो वो कहां आ गई, साउथ की तरफ, एंड वॉक्स 3 किलोमीटर। अब वो 3 किलोमीटर की तरफ जा चुकी है, राइट, राइट की तरफ। And now in what direction she is now from her house. अब वो किस डायरेक्शन में है, देखो एक तो वो किस तरफ है, राइट लेते साथ ही, राइट लेते साथ ही एक तो वेस्ट की तरफ है, बट वो नीचे आई थी, नीचे आने से वो क्या हुई, साउथ डायरेक्शन में हुई, राइट। बट अगर वो ज्यादा नीचे आई होगी 3 किलोमीटर से तो वो साउथ वेस्ट होगा। अगर वो 3 किलोमीटर ही ऊपर गई थी और 3 किलोमीटर ही नीचे आई और वहां से उसने राइट ले लिया तो वो सिर्फ वेस्ट डायरेक्शन में है। ये नंबर्स का भी खेल है, ये ध्यान रखना, राइट। पहले वो क्या हुई थी, रमा पहले आपकी 5 किलोमीटर वेस्ट की तरफ गई। जब वो 5 किलोमीटर वेस्ट की तरफ गई उसके बाद उसने राइट लिया, राइट उसका ऊपर की तरफ, राइट। अब वो नॉर्थ में है, वहां पे वो 3 किलोमीटर चली थी राइट की तरफ। उसके बाद उसने लेफ्ट टर्न लिया, नॉर्थ का लेफ्ट ये हो गया और वो 2 किलोमीटर वहां पे चली। उसके बाद उसने लेफ्ट टर्न लिया, वेस्ट का लेफ्ट नीचे की तरफ, कितना, 3 किलोमीटर, मतलब अब लेवल से जहां से उसने ऊपर लिया था अब उसके बराबर पे है, राइट। अब उसके बाद, उसके बाद उसने अगेन राइट लिया 3 किलोमीटर। अब आप खुद सोचो, क्या वो साउथ की तरफ गई नीचे की तरफ? नहीं, अभी वो सेंटर पे ही है, बट वो वेस्ट की तरफ जा चुकी है। सो किस डायरेक्शन में वो है अपने हाउस से? अगर उसका हाउस यहां पर था तो वो किस तरफ है, वेस्ट की तरफ है अपने हाउस से। क्लियर? तो ये डायग्राम आपको जो समझ में आना चाहिए, ये जो डायग्राम जा रहा है, this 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 and this, ये डायग्राम का फ्लो आपको समझ में आना चाहिए कि वो कैसे जा रही है और किस तरफ जा रही है। अगर आप डायग्राम बनाना सीख गए, आपको पता लगाने में हार्डली 5 सेकेंड्स लगेंगे कि वो किस डायरेक्शन में है। क्लियर? क्वेश्चन अच्छे से समझ में आया आपको?